जी हाँ दोस्तों, अभी भी हरियाणा से बुढ़ापा पेंशन को लेकर के सबसे बड़ी अपडेट आई है। पेंशन धारकों को फिर से बड़ा झटका लगा है। पाँच दशमलव पचास लाख परिवारों की पेंशन फिर से कटी है। इस महीने से इन सभी को नहीं मिलेगी बुढ़ापा पेंशन। आप सभी लोग जान सकते हैं कि हरियाणा सरकार ने ये योजना क्यों बनाई है और इतने लोगों की बुढ़ापा पेंशन क्यों कटी है। तो आइए दोस्तों, हम आप लोगों को बताते हैं। अभी अभी जिला समाज कल्याण से नया लेटर जारी हुआ है कि कई बुजुर्गों की बुढ़ापा पेंशन रोक दी गई है अथवा काट दी गई है। इसका रीज़न ये है कि कई बुजुर्ग गलत स्रोतों से पेंशन ले रहे हैं और कुछ वृद्ध ऐसे लोग हैं जो दो दो से तीन तीन बुढ़ापा पेंशन ले रहे हैं। कुछ बुढ़ापा पेंशन ले रहे हैं, कुछ बेसहारा पेंशन ले रहे हैं और गलत तरीके से पेंशन लेने वालों के लिए नई रिकवरी नीति भी चालू की गई है, जिसमें खट्टर ने सबसे बड़ा ऐलान किया है कि बुजुर्गों को नहीं दी जाएगी अब बुढ़ापा पेंशन, क्योंकि बुजुर्ग कुछ ऐसे हैं जो सीएम खट्टर की बात की अवहेलना कर रहे हैं, जिसमें तीन साढ़े तीन लाख आय वालों लोगों को भी बुढ़ापा पेंशन सीएम खट्टर ने देने का ऐलान किया है। फिर भी इससे अधिक कमाई करने वाले लोग भी बुढ़ापा पेंशन की योजना से लाभ ले रहे हैं। सीएम खट्टर ने साफ साफ कहा है, जो बुढ़ापा पेंशन वही व्यक्ति लेगा जो गरीबी रेखा के दायरे में आता है। फिलहाल आय को बढ़ा दिया गया है, पहले थी एक लाख अस्सी हज़ार और अब उसका दायरा फिर से बढ़ चुका है साढ़े तीन लाख तक। फिर भी बुजुर्गों की पेंशन पाँच दशमलव पचास लाख परिवारों की पेंशन काटी गई है। इसमें कई बुजुर्ग ऐसे भी हैं जो गलत तरीके से पेंशन ले रहे हैं।